दोस्तों मेरे हाथ में देख रहे हैं ये सूखे हुए पत्ते, और ये सूखे हुए पत्ते पौधे के लिए वरदान साबित होते हैं। अगर इसको आप यूज करते होंगे तो आपको पता होगा, नहीं यूज करते होंगे तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए, क्योंकि मैं इसका 4 से 5 इतना बेहतरीन बताएंगे यूज कि जो वेस्ट के रूप में आप आज तक आप फेंकते थे ना इस सूखे हुए पत्ते को, और यहाँ तक लोग इसको जला भी देते थे, आज के बाद जलाना भी बंद कर देंगे और उसको वेस्ट के रूप में फेंकना भी बंद कर देंगे। दोस्तों ये बहुत ही बेहतरीन वीडियो होने वाली है और यहाँ तक कि ये फ्री में थोड़ी सी मेहनत करेंगे, ये फ्री में आपके पौधे के लिए कैल्शियम भी देगा, नाइट्रोजन भी देगा, फास्फोरस भी देगा, पोटेशियम भी देगा और यहाँ तक कि दोस्तों इसमें ट्रेस एलिमेंट भी प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे ना तो जरूर लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। दोस्तों एक रिक्वेस्ट है कि शेयर जरूर कर दिया करिए और यहाँ तक कि देख रहे हैं फेसबुक पे, तो फेसबुक पेज को भी आप फॉलो जरूर कर दे। तो सबसे जो पहला इसका यूज है तो मैं बता दूं आपको कि इस टाइम पे दोस्तों पतझड़ का समय चल रहा है, ये फरवरी का महीना चल रहा है और फरवरी के महीने में दोस्तों जनवरी फरवरी में पतझड़ बहुत तेजी से होता रहता है और जितने भी दोस्तों पत्तियां हमारे गार्डन से निकलते हैं सभी पत्तियों को करना का आपको स्टोर कर लेना है, उसको वेस्ट के रूप में कभी नहीं फेंकना है। सब जो सबसे पहला यूज है, आइए आपको बताते हैं किस तरीके से इसको यूज करते हैं। दोस्तों सबसे पहले इसको इकट्ठा करने के बाद इसको जला लेते हैं और जब इसको जला लेते हैं तो जलाने के बाद जब ये देख रहे हैं ये जो राख है दोस्तों, ये राख को हम अपने पौधे में यूज कर सकते हैं। इस राख में अगर मैं बात करूँ ना तो इसमें आपको फास्फोरस और पोटेशियम और कैल्शियम इस राख में तो आपको मिल जाएगा, लेकिन कहीं न कहीं मैं बता दूं आपको कि जब ये जला रहे हैं तो जलाने से दोस्तों ये वायु प्रदूषण भी होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड और अन्य जहरीली गैसें भी निकलती है। तो ये इसको आपको जलाना नहीं है, अगर जला के यूज करना चाहते हैं तो मैं आपको बता दूं अगर पत्ती को हम जलाते हैं तो इसमें जो नाइट्रोजन और कार्बोहाइड्रेट जो एलिमेंट है दोस्तों ये इसमें से छीण आती है। हाँ, फास्फोरस और पोटेशियम कैल्शियम मिल जाता है। तो जो राख देख रहे हैं इस राख को दोस्तों हम अपनी मिट्टी में यूज कर सकते हैं। जैसे मिट्टी करिए गुड़ाई, और देखिए मिट्टी गुड़ाई करने के बाद जो ये राख है एक टेबल स्पून लेके और चारों तरफ इसको छिड़काव कर देते हैं और करने के बाद फिर दोबारा कर देते हैं गुड़ाई और देते हैं पानी। दोस्तों इस राख को अगर हम यूज करेंगे तो पोटेशियम कैल्शियम ये मिल जाएगा और प्रचुर मात्रा में आपके पौधे पे काम भी करेगा। लेकिन दोस्तों मैंने जो बताया कि इसे जलाने से कार्बन मोनोऑक्साइड गैस निकलती है और जहरीली गैस निकलती है, तो ये चीज दोस्तों इसको जलाना आप बंद करें, इसको जलाइए नहीं, क्योंकि आगे वीडियो को और देखिए इसका बहुत यूज हम बताएंगे और इतना बेहतरीन बेहतरीन यूज कि आप जलाना छोड़ के बाकी इन सब चीजों पे यूज करना शुरू कर देंगे। जो इसका दूसरा यूज है सबसे बेहतरीन मैं आपको बताऊं दोस्तों, गर्मियों के मौसम में इसका बहुत बढ़िया यूज है मल्चिंग करने का। इस टाइम पे टेम्परेचर आप देख रहे हैं, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा या हाई धीरे धीरे होगा अब, क्योंकि मार्च अप्रैल मई के महीने में अपने पौधे को बचाना दोस्तों एक टेढ़ी खीर हो जाती है। अगर कुछ लोग टेरेस गार्डनिंग करते हैं तो टेरेस गार्डनिंग में दोस्तों होता क्या है, आप ये देख रहे हैं परत ना, ये परत ऊपर से हिट होती है और उसके बाद नीचे से जब ये रूफ जो है, जो छत है, छत हिट होता है तो नीचे और ऊपर जब दोनों से हिट होता है ना, जो बीच में दोस्तों जो रूट होता है, रूट भी दोस्तों डिस्टर्ब होने लगता है। तो इस बात का आपको ध्यान देना है। तो उसमें करना क्या है कि प्रचुर मात्रा में इसको आप मल्चिंग का भी एक जरिया बना सकते हैं। जितने दोस्तों पत्ते निकलते गार्डन से, सभी पत्ते को स्टोर कर लीजिए और स्टोर करने के बाद छोटे गमले हैं, बड़े गमले हैं, इसको इस तरीके से फैला दीजिए। देखिए छोटे गमले में इसको हम फैला देते हैं। फैलाने से पहले मिट्टी कर लीजिए गुड़ाई, और मिट्टी के अच्छे तरीके से गुड़ाई करने के बाद इसको पूरा भरपूर मात्रा में कम से कम 2 से 3 इंच के एक मोटी लेयर आप लगा दीजिए। तो कोई दिक्कत नहीं होगा, ऊपर से पानी भी आप देते रहेंगे तो वो नीचे पानी चला जाएगा और पौधा आपका सेफ रहेगा। जो ये जो परत देख रहे हैं ना, ये दोस्तों परत बिल्कुल एकदम नम रहेगी और आपको पानी भी कम देना पड़ेगा। ये आप जानते हैं, अगर इसको इसका लेयर लगाते हैं तो पानी आपको बार-बार देने की जरूरत नहीं रहती है और आपका पौधा भी गर्मियों में बिल्कुल सेफ रहेगा। और मैं बताऊं आपको एक चीज और कि इसको बड़े स्तर पे, जैसे कोई कंटेनर और बड़े गमले में आपको ये पौधा लगा रखे हैं, फल वाला पौधा है तो कोई बड़े ड्रम में लगा रखे हैं, तो उसके लिए करना क्या है कि इसको देखिए अच्छे तरीके से हम फैला देते हैं। फैलाने के बाद अगर हल्की फुल्की आप चाहें तो मिट्टी गुड़ाई इसकी भी कर लीजिए और करने के बाद इसको हम फैला देते हैं। और फैलाने के बाद उसको मिट्टी ले लीजिए, अपने गार्डन की ही मिट्टी, गार्डन की ही मिट्टी ऊपर से एक हल्का सा एक लेयर लगा दीजिए और पानी आप देते रहिए। दोस्तों 2-3 महीने में देखेंगे ना, वो जो पत्ती है, पत्ती मिट्टी में कन्वर्ट हो जाएगा और ये बहुत जल्दी से डिकम्पोज होकर दोस्तों ये खाद एक तौर से बन जाएगा। ये मैं बता दूं आपको कि बहुत ही बेहतरीन ये पौधा पे काम करेगा और यहाँ तक कि आपको अलग से खाद देने की जरूरत नहीं है। पत्तों वाली खाद दोस्तों वीडियो में हम आपको बना के दिखाएंगे, आप बने रहिएगा क्योंकि ये वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी, लेकिन बहुत यूज इसका हम आपको बताएंगे। जो एक बार अगर यूज कर लेंगे ना तो इस पत्ते को आप सालों साल यूज करते चले जाएंगे। और यहाँ तक कि ये ऐसा चीज है दोस्तों, इसका कोई कुछ भी खाद बनाए तो ये एक्सपायर होने वाला नहीं है। इसको आप सालों साल अपने गार्डन में यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों दो तरीका मैंने बताया और दोनों तरीकों को आप अच्छे तरीके से यूज करिए, रिस्पांस बहुत ही बढ़िया मिलता है। हाँ, जलाने वाला तरीका अगर दोस्तों आपको पसंद है तो आप जला के उसके राख को यूज कर सकते हैं, लेकिन राख के पर्पज से आप जला रहे हैं दोस्तों उससे बढ़िया है कि आप लकड़ी का राख या कंडे उपले का राख यूज करिए, इससे और बेहतरीन उसमें रिस्पांस मिलता है। आई बटन पे लिंक भी है, जाके चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद तीसरा नंबर इसका कैसे यूज करते हैं दोस्तों, मैं बताऊं, इसका लिक्विड फर्टिलाइजर बहुत ही बेहतरीन तरीके से बनाते हैं। आइए आपको बताते हैं कि लिक्विड फर्टिलाइजर कैसे बनाते हैं। पत्ते का लिक्विड फर्टिलाइजर बनाने के लिए सबसे पहले इसको इकट्ठा कर लीजिए पत्ता। और अब देखिए हमने ले रखा है, ये कई प्लांट के पत्ते दिख रहे हैं आपको। ये नींबू का है, कड़ी पत्ता का है, पीपल का है, ये आम का है, देख अब ये देख, देख सकते हैं। और ये सूखे पत्ते ये होने चाहिए। अब इसके बाद करना क्या है, हम 10 लीटर बना के आपको दिखा रहे हैं और यूज करके भी दिखा रहे हैं आपको। देखिए हमने ले रखा है ये पानी, ये ले लिया हमने 10 लीटर ये पानी। और 10 लीटर पानी में दोस्तों करना क्या है कि हमें लेना है 50 से 100 ग्राम गुड़। और गुड़ को करना क्या है, थोड़ी सी देखिए थोड़ी सी पानी लेके और उसको घोल लीजिए। देखिए हम इसको घोल लिए हैं, आप देख सकते हैं, और इसको हम इसमें डाल देते हैं। इसके बाद इस जो पत्ता है, इस पत्ते को इसमें हमको ये डाल देना है। और दोस्तों पत्ता की अगर मात्रा की हम बात करें तो पत्ता की दोस्तों कोई मात्रा नहीं है। अब 10 लीटर पानी अगर आप में बना रहे हैं तो ये काम ये करना है कि कम से कम पानी से ऊपर पत्ता हो जाना चाहिए। इस तरीके देखिए अभी जैसा हम ये डाल रहे हैं, आप ध्यान से देखिए, देखिए ये लगभग लगभग हो गया ये। अब करना क्या है आपको कि एक चीज और आपको हम बता दें कि अगर आपके पास वेस्ट डिकम्पोजर का पानी होगा तो वेस्ट डिकम्पोजर के पानी का भी यूज आप कर सकते हैं। 10 लीटर आप ले लीजिए वेस्ट डिकम्पोजर का पानी और उसमें जो पत्ता है, पत्ता को इसमें ये डाल दीजिए। हाँ, उसमें गुड़ आपको स्किप कर देना है, गुड़ उसका प्रयोग उसमें आपको नहीं करना है। एक बात और है कि अगर आपके पास फ्रेश पानी है और थोड़ा सा आप चाहते हैं वेस्ट डिकम्पोजर का पानी डालने के लिए एक आध दो लीटर, तो एक, एक या दो लीटर भी पानी इसमें आप डाल सकते हैं वेस्ट डिकम्पोजर का पानी। उतना डाल देंगे तो भी बिल्कुल पर्याप्त रहेगा, और नहीं तो 10 लीटर पानी है आपके पास वेस्ट डिकम्पोजर का तो उसको भी आप ले सकते हैं। हाँ, एक ध्यान रहे, डालिए 1 या 2 लीटर या डालिए 10 लीटर, इन दोनों में गुड़ को आपको स्किप कर देना। उसके बाद इसको ढक के और कम से कम दोस्तों एक सप्ताह से लेके 15 दिन तक इसको आपको रख देना है। मीन्स एक सप्ताह बाद ये यूज करने लायक ही हो जाएगा और 15 दिन के बाद भी यूज आप ये कर सकते हैं। तो जैसे मैं आपको दिखा दूं, देखिए देखिए ऑलरेडी हम पहले से बना के ये रखे हुए हैं, अगर ध्यान से आप देखिए देखिए इसको ढक के इसको रखे हुए हैं। और एक चीज़ और है कि ढक के आपको रखना है इसको छाया जगह पे, दोस्तों इसको धूप में आपको नहीं रखना है। और मैं आपको दिखा दूं, देखिए ऑलरेडी ये बन के हो गया ये तैयार। आप देख सकते हैं इसके लिक्विड को देखिए, देखिए ये लिक्विड ज़बरदस्त ये बन के हो गया है तैयार। और इस लिक्विड को दोस्तों किसी भी पौधे में हम ये यूज कर सकते हैं। और एक बार यूज करें ना तो वो पौधा बोलने लगेगा आपने फर्टिलाइजर दिया पत्तों वाली, क्योंकि पत्ते का जो रिस्पांस है बहुत ही बेहतरीन इसका रिस्पांस मिलता है। कैसे इसको यूज करना है तो यूज करने में मैं आपको बता दूं कि लिक्विड को लेना है 1 लीटर। देखिए 1 लीटर लिक्विड को हम ले लेते हैं और आपको लेना है फ्रेश 5 लीटर पानी। दोस्तों 5 लीटर पानी में आपको यूज करना है 1 लीटर लिक्विड को। देखिए इसको हम इसमें डाल देते हैं और इसको हम ये यूज कर देते हैं। इसको यूज करने के लिए आप फूल वाले पौधे और या फल वाले पौधे यहाँ और यहाँ तक कि सब्जी वाले पौधे पे भी इसको यूज कर सकते हैं। अब यूज करने की मात्रा आपको हम बता दें कि आप डिपेंड करता है कि पौधा की पौधे की साइज क्या है। बड़ा पौधा होगा तो ज़्यादा मात्रा में भी आप इसको यूज कर सकते हैं, छोटा पौधा होगा तो उसको कम मात्रा में यूज करिए, और फल वाला पौधा तो उसको मात्रा में आप थोड़ा सा बढ़ा दीजिए, 1 लीटर 2 लीटर भी कर सकते हैं। दोस्तों ये बहुत ही नुकसान करने वाला नहीं है, रिस्पांस बहुत इसका अच्छा आपको मिलेगा। और दोबारा इसको यूज आप 15 से 20 दिन पे आप ये कर सकते हैं। चौथे नंबर पर दोस्तों इसका यूज आपको बताएं हम तो सबसे बेहतरीन तरीके से इसका हम खाद बना सकते हैं। खाद की अगर हम बात करें तो इसमें दोस्तों थोड़ा सा खाद बनाने में, सूखी वाले खाद बनाने में थोड़ा टाइम लगता है, एक लंबा इसका प्रोसेस है। लेकिन आपके गार्डन में भरपूर मात्रा में पत्ते हैं तो मैं एक ट्रिक बता रहा हूँ, उस ट्रिक को आप ध्यान से सुनिए। करना क्या है उसमें आपको कि उसके लिए करना है दोस्तों ये कि जितने पत्ते हैं पत्ते को एक बोरी में इकट्ठा कर लीजिए, 4 से 5 इंच लेयर का बोरी भर लीजिए पत्ते में, पत्तों को लेकर बोरी में, और उसके बाद पानी का दे दीजिए फव्वारा। फव्वारा देने के बाद फिर 4 से 5 इंच का एक लेयर उस पे से लगा दीजिए। उसके बाद फिर पानी का आप दे दीजिए ऊपर से फव्वारा। दोस्तों ये प्रक्रिया तब तक करते रहिए जब तक कि बोरी पूरा ऊपर तक ये भर जाए। और उसके बाद करना क्या है कि उसका जो मुंह है, जो उसका मुंह को बांध दीजिए, बांध के छाया जगह पे गार्डन में उसको रख दीजिए। दोस्तों इसकी भी थोड़ा टाइम लगता है, ये 15 से 20 दिन एक महीना बाद करना क्या है तो फिर उसको मुंह खोलना है, मुंह खोल के उसको ऊपर नीचे करके इस तरीके से ऊपर नीचे करके फिर पानी के फव्वारा देके और फिर बांध के उसको रख देना है। दोस्तों 5 से 6 महीना का टाइम लगेगा, लेकिन आप देखेंगे ना इतनी बढ़िया तरीके से वो डिकम्पोज होके वो पत्तों वाली खाद बन जाएगा कि दोस्तों उस खाद में अगर पोषक तत्वों की हम बात करें ना तो उसमें कैल्शियम, नाइट्रोजन, पोटेशियम प्रचुर मात्रा में आपको मिलेगा और पौधे पे यूज करेंगे तो बहुत बेहतरीन उसका रिस्पांस मिलेगा। यहाँ तक कि वर्मी कंपोस्ट और काउडंग कंपोस्ट जो यूज करते हैं उससे बढ़िया रिस्पांस मिलता है, क्योंकि इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम की मात्रा उन सबसे अधिक पाई जाती है। तो इसका यूज आप जरूर करें। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा होगा ना तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अगर देख रहे हैं फेसबुक पेज पर तो फेसबुक पेज को भी आप follow जरूर कर दिए। मिलते हैं आपसे न्यू वीडियो टॉपिक के साथ। धन्यवाद।